Hello children, welcome to ASA education. आज हम करेंगे क्लास थर्ड की EVS का lesson 17, here comes a letter. तो आइए शुरू करते हैं। I am a letter, मैं एक लेटर हूँ, एक पत्र हूँ। A letter written with a pen and paper by Reena to her friend Ahmed. एक पत्र जो कि रीना के द्वारा उसके दोस्त के लिए एक पेन पेपर से लिखा गया है। I was put in a letter box, और फिर मुझे लेटर बॉक्स में डाला गया था। The postman took me out and put me in a big bag. Postman ने मुझे बाहर निकाला और एक बड़े से बैग में रख दिया। Taking a ride on the postman's bicycle, और पोस्टमैन की बाइसिकल पर, साइकिल पर मैंने एक राइड लिया। I reach the post office, मैं पोस्ट ऑफिस पहुंच गए। ये सारी बातें कौन कह रहा है बच्चों? ये लेटर बोल रहा है, लेटर अपने बारे में बता रहा है। There I was taken out of the big bag and stamped hard, और फिर मुझे बड़े बैग में से वहां पर निकाल लिया गया और स्टैम्प लगा दी गई। The stamp was to Agartala, और जो स्टैम्प थी वो अगरतला की थी। From where my travel begin, जहां से मेरी यात्रा शुरू हुई। After getting stamped I reached another big bag. Stamp लगने के बाद मैं एक दूसरे बड़े बैग में पहुंच गई। This bag had many more letters, इस बैग में बहुत सारे पत्र थे। ऑल हेडिंग फॉर दिल्ली, सब पर दिल्ली लिखा हुआ था। The red postal van dropped me at the railway station, और एक रेड पोस्टल वैन ने मुझे स्टेशन पर ड्रॉप किया। There I got into a train going to Delhi, और फिर मैं एक ट्रेन में गई जो कि दिल्ली जा रही थी। After a long journey of 5 to 6 days I reached Delhi. 5-6 दिन की लंबी यात्रा के बाद मैं दिल्ली पहुंच गई। I was sorted as per the area mention in the address written on me, और मुझे मेरे ऊपर लिखे गए एरिया के आधार पर, एड्रेस के आधार पर शॉर्ट कर लिया गया, यानी हर एरिया के हिसाब से अलग अलग एरिया के लेटर अलग अलग उसमें रखे जाते हैं, उस हिसाब से उसको शॉर्ट कर लिया गया। One more stamp was put on me, एक और स्टैम्प मुझ पर लगी थी। Finally the postman dropped me at Ahmed house, और फाइनली पोस्टमैन ने मुझे अहमद के घर पर ड्रॉप कर दिया। Given below is the journey of a letter shown through picture. यहाँ नीचे जो पिक्चर्स बने हुए हैं यहाँ पर एक लेटर की जर्नी को दिखाया गया है कि कैसे लेटर लिखा जाता है और कैसे दूसरे व्यक्ति तक पहुंचता है जिसके लिए वो लिखा गया है। The picture are not in sequence, जो पिक्चर्स हैं वो सीक्वेंस में नहीं है, क्रम में नहीं है। Arrange these to get the correct sequence, इनको करेक्ट सीक्वेंस में अरेंज कीजिए। By putting number in the circle, और जो सर्कल बना हुआ है उनमें नंबर डालते हुए इन पिक्चर्स को करेक्ट सीक्वेंस में अरेंज करना है हमें। तो यहाँ पे जो दे रखा है सीक्वेंस वो बच्चों गलत दे रखा है। तो सबसे पहले हमने जो ऊपर स्टोरी पढ़ी उसमें क्या था कि रीना ने अपने दोस्त अहमद को एक पत्र लिखा। तो यानी सबसे पहला काम क्या होता है, पत्र लिखने का। तो यहाँ पर हम जो ये सर्कल है जहाँ पर एक लड़की पत्र लिख रही है टेबल पे बैठ के, इस पे नंबर 1 डालेंगे। उसके बाद लेटर लिखने के बाद क्या हुआ, वो पोस्ट कर दिया गया। तो ये लेटर जो रेड कलर के बॉक्स में डाल रही है उसमें फिर उसमें नंबर 2 डालेंगे।
फिर नंबर 3 है कि पोस्टमैन आया और उसने उस लेटर बॉक्स को खोला, उसमें से सारे लेटर निकाल लिए। तो ये एक ओल्ड आदमी इसमें से सारे लेटर निकाल रहा है, इस पे नंबर 3 डालेंगे। फिर है जब लेटर निकाल लिया तो उनके ऊपर स्टैंप लगाई गई कि उनको कहाँ जाना है, तो नंबर पहला जो पिक्चर है उस पर 4 डालेंगे। फिर उसके बाद लेटर कहाँ जाना था, दिल्ली जाना था, तो दिल्ली वाले बॉक्स में उसे बोरे में एक थैले में बड़े से में बंद कर दिया गया, तो जिसके ऊपर दिल्ली लिखा है वहां पे 5 डालेंगे। और नंबर 6 क्या है, उसको एरिया के हिसाब से शॉर्ट किया गया। उसमें था ना कि उस पर जो एड्रेस लिखा था उसके अकॉर्डिंग उसको सॉर्ट किया गया, अलग किया गया। तो लास्ट पिक्चर में लेडी जो है वो सॉर्ट कर रही है एरिया के हिसाब से लेटर्स को, तो शॉर्ट किया गया। सॉर्ट करने के बाद क्या हुआ, फिर वापस से उसने अहमद के घर के बाहर जो लेटर बॉक्स लगा हुआ था छोटा सा, उसमें वो लेटर पोस्टमैन ने डाल दिया। और फाइनली लास्ट पिक्चर में दिख रहा है कि अहमद लेटर पढ़ रहा है, यानी उसको लेटर मिल गया। तो ये सीक्वेंस जैसे ये पिक्चर बने हुए हैं उसमें जो जो नंबर लिखे गए हैं मैं आपको सीक्वेंस में बताऊंगी। देखिए सबसे पहले पिक्चर में नंबर डाला है 2, उसके बाद दूसरे नंबर की जो पिक्चर है उसमें नंबर है 5, फिर तीसरे नंबर की पिक्चर है उसमें नंबर है 3 और फिर लास्ट पिक्चर है उसमें नंबर है 6। यानी लेफ्ट हैंड साइड में जो नंबर है वो है 2 5 3 6 जो आप सर्कल में लिखेंगे। राइट हैंड साइड में जो नंबर है वो पहली पिक्चर का है 4, सेकंड पिक्चर का 1 और थर्ड पिक्चर का 7 और लास्ट पिक्चर का है 8। एक बार फिर से सुन लीजिए नंबर 4। राइट हैंड साइड में जो पिक्चर्स है उसमें कैसे नंबर डले हुए हैं, 4 1 7 8। इस तरीके से आप नंबर डाल के आपको सीक्वेंस समझ में आ जाएगा। Now come to the next page. Reena wrote a letter to Ahmed. Reena ने अहमद को एक पत्र लिखा। Write a letter to your friend in the class. और क्लास में जो आपका फ्रेंड है आप भी उसके लिए एक पत्र लिखिए। Don't forget to write your friend's name. और अपने मित्र का नाम लिखना मत भूलना। Everyone has written a letter. हर किसी ने लेटर लिखा। But where do we post it? लेकिन हमें ये कहाँ पोस्ट करना है? Let us make a letter box for the class. आइए क्लास के लिए एक लेटर बॉक्स बनाते हैं। Take a empty shoe box. एक खाली जूते का डब्बा ले लीजिए। Paint it with red colour और paste red paper on it. या तो इस पर रेड कलर का पेंट कर दीजिए या फिर रेड कलर का पेपर चिपका दीजिए। With the help of scissor make a slit in the cover of the box. और बॉक्स के कवर पर एक कैंची की मदद से एक स्लिट बनाइए। The slit should be big enough for letter to be put in. और स्लिट इतनी बड़ी होनी चाहिए कि उसमें से जो लेटर डाला जाए वो इजीली चला जाए। तो आप क्या करेंगे बच्चों, लेटर के साइज के अकॉर्डिंग जितना बड़ा लेटर है उसे थोड़ा सा बड़ा एक स्लिट बनाएंगे, जिससे कि हमारा लेटर जब उसमें डाला जाए तो वो इजीली बॉक्स के अंदर चला जाए। तो लेटर के साइज के अकॉर्डिंग हम वो बना लेंगे slit. Now letter box is ready. अब हमारा लेटर बॉक्स तैयार है। Drop your letter in the letter box. अपने लेटर को लेटर बॉक्स में डाल दीजिए।
Now wait to receive the letter written to you by your friend. और अपने आपका जो दोस्त है जिसने आपके लिए पत्र लिखा है उसका इंतजार कीजिए। यानी पहले आप अपने अपने दोस्त के लिए पत्र लिखा, अब दोस्त का जो जवाब आएगा उस पत्र के रिटर्न में उसका आप इंतजार कीजिए। One child will act as a postman. एक बच्चा पोस्टमैन की तरह एक्ट करेगा, यानी कि वो पोस्टमैन बन जाएगा। He or she will take out the letter from the letter box and distribute them to all the children. वो लेटर बॉक्स से सभी लेटर्स को बाहर निकालेगा जैसे कि पोस्टमैन निकालता है, और क्लास के सभी बच्चों को बांट देगा, जितने भी बच्चे हैं उनमें बांट देगा। Did you enjoy reading your friend's letter? क्या आपने अपने दोस्त के जो पत्र को पढ़ने में मजा आया? Just you wrote a letter to your friend. अब जैसे ही as you wrote a letter to your friend in the same way, जैसे आप अपने दोस्त को, अपने मित्र को पत्र लिखते हैं, अपने फ्रेंड को लेटर लिखते हैं, ठीक इसी तरीके से your friend and relative must also be sending letter to you. आपके मित्रों को और आपके जो रिलेटिव्स हैं, रिश्तेदार हैं, उनको भी आपको लेटर भेजना चाहिए। Bring some letter from home to school. घर से कुछ लेटर स्कूल लेकर आइए। See how many different type of letters are there. और देखिए कितने अलग अलग प्रकार के लेटर्स होते हैं। तो लेटर्स कितने अलग अलग, what difference do you see in these letter? In letters में क्या डिफरेंस, क्या अंतर आपने देखा? तो मेनली जो बच्चे लेटर होते हैं बच्चों दो तरीके के होते हैं। एक तो पोस्ट कार्ड होता है जो येलो कलर का होता है, जो आपके इस पिक्चर में दिखाया गया ऊपर फर्स्ट पेज पे इस चैप्टर में दिखाया गया है। दूसरा होता है एक ब्लू कलर का लेटर होता है, उसको इनलैंड लेटर कहा जाता है। तो ये दो तरीके के लेटर होते हैं, ये आपको मिल जाएंगे घर पे। तो वो कह रहे हैं कि जब जो आप घर से लेटर लेकर आए हैं, what difference do you see in these letter, in letter में आपको क्या अंतर दिखाई दिया? तो इन लेटर में आपको क्या अंतर दिखाई दिया कि पहला जो है वो येलो कलर का है, पोस्ट कार्ड है, और वो छोटा होता है, उस पर आप ज्यादा डिटेल में नहीं लिख सकते, और जो सस्ता भी आता है। और दूसरा होता है इनलैंड लेटर जो कि लाइट ब्लू कलर का होता है और जो थोड़ा सा महंगा आता है, और इस पर आप डिटेल में कोई भी बात, अगर लंबी बात आपको अपने मित्र को, अपने रिलेटिव को लिखनी है तो वो आप ज्यादा बातें इसमें लिख सकते हैं। ये दो तरीके के लेटर है। फिर है which letter have stamp on them, किस लेटर पर स्टैम्प है? तो बच्चों दोनों लेटर पे ही स्टैम्प्स होगी। क्यों? क्योंकि दोनों लेटर जो है वो पोस्ट ऑफिस से खरीदे गए, और जो भी लेटर पोस्ट ऑफिस से खरीदे जाते हैं उन सबके ऊपर स्टैम्प्स लगी होती है already. Are all the stamp similar, what are the difference? क्या सभी स्टैम्प सिमिलर हैं और क्या अंतर है? तो बच्चों सभी जो स्टैम्प्स है वो सिमिलर नहीं है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पोस्ट कार्ड जो होता है थोड़ा सस्ता आता है और इनलैंड लेटर थोड़ा महंगा आता है। तो जब महंगी, जो सस्ता पोस्ट कार्ड होगा उस पर सस्ती स्टैम्प लगी होगी इसलिए वो सस्ता है, और जो महंगा है इनलैंड लेटर उस पर थोड़ी ज्यादा स्टैम्प लगी होगी इसलिए वो महंगा है। तो इसमें लिखा है all the stamp similar, क्या सभी स्टैम्प सिमिलर है? तो आप लिखेंगे no, all the stamps are not similar. What are the differences, अब वो पूछ रहे हैं। तो डिफरेंस क्या है? Difference is price and picture. जो इनका प्राइस है, जैसे पोस्ट कार्ड है वो येलो कलर का है, ठीक है, और उस पर जो स्टैम्प लगी है वो दूसरे तरीके की है और उसका डिजाइन भी दूसरा है। और इनलैंड लेटर है उसका प्राइस अलग है, उसका कलर भी दूसरा है, उस पर पिक्चर जो बनी है वो भी दूसरी है स्टैम्प की। तो they differ in price and picture.